सबको बहुत बहुत नमस्कार। मैं सुकमल मैत्रा कोलकाता से बोल रहा हूँ, कोलकाता पश्चिम बंगाल से। सबसे पहले मैं आ, आज हम लोग मिल रहे हैं एक पुण्य तिथि पर, एक ऐसे एक समय है हम लोग गुजर रहे हैं ऐसे एक समय से, उस बीच में आज एक ऐसी प्रतिभा का आज जन्म तिथि है जो आ, आ, मतलब पूरे विश्व में एक हमारे लिए एक अद्भुत एक व्यक्ति है जो, तो उनके जन्म तिथि है आज, श्री रबीन्द्र नाथ ठाकुर जी का आज जन्म तिथि है। तो जनसर Jansarokarmanchtonk के द्वारा आयोजित किया गया इस मंच पे आ, हम आज कुछ साझा करेंगे रबीन्द्र नाथ ठाकुर के उनके शिक्षा के ऊपर उनका जो सिद्धांत है उसके उसको लेकर हम कुछ साझा करेंगे आपसे। और इसी तरह से हम आज उनका जो जन्म तिथि है उसको याद करेंगे, उसको हमारा जो सम्मान है वो प्रदर्शन करेंगे इसके इसके ज़रिए। तो रबीन्द्र नाथ ठाकुर के बारे में आप लोग तो थोड़ा बहुत सब लोग जानते हैं, ऐसा कोई व्यक्ति शायद ही मिलेगा मिलेगा हमारे देश में जो रबीन्द्र नाथ ठाकुर को नहीं जानता है। वो सिर्फ हमारे देश में आ, जा राष्ट्रगान जो है, राष्ट्रगाना की वो रचयिता नहीं है। और दो देश हमारे बगल में है, हमारे जो प्रतिवेशी देश है, एक बांग्लादेश और श्रीलंका, उनका भी वो राष्ट्रगान लिखा है, लेकिन सिर्फ वो राष्ट्रगाना ही लिख लिखा है ऐसा उनका परिचय नहीं है। उनका परिचय बहुत विस्तार से है। तो आ, एक सेकेंड, मेरा ये मोबाइल का जो है, एक सेकेंड, सॉरी, ये थोड़ा हिल रहा है मेरे मोबाइल में, थोड़ा वो रखने का प्रॉब्लम हो रहा है, सॉरी फॉर that. तो हम लोग बात कर रहे थे ऐसे एक प्रतिभा के पूरे विश्व में हमारे भारत को, हमारे भारत की जो संस्कृति है उसका परिचय करवाया जिसने बहुत ही बड़े स्तर से, जिसने भारत को अभी पहचान दिलाया, उसको लेकर यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रहा है कनेक्शन लेकर, तो इसीलिए थोड़ा प्रॉब्लम हुआ है। तो अभी देखते हैं, ये हमारे वाईफाई से चल रहा है, अभी देखते हैं क्या होता है। तो आप लोग सुन पा रहे हो मुझे लग रहा है आप लोग सब, तो थोड़ा सा इंटरप्ट हुआ है मेरे बाद। तो रबीन्द्र नाथ ठाकुर को हम इसे वृक्ष नहीं है, उसको एक अरण्य बोल सकते हैं, एक फॉरेस्ट बोल सकते हैं। तो आ, उनके बचपन से लेकर आज तक की उनके बचपन से लेकर उसकी आ, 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 मतलब निधन होने का जो समय है इस व्याप्ति में उन्होंने जो जो सृष्टि किया था उसका एक विराट उसका बहुत बड़ा है उसका मतलब थोड़ा बहुत ज़्यादा है उसका हम सब एक लोग एक एक इंसान अपनी ज़िंदगी में उसके हर क्रिएटिविटी को शायद ही छू पाएगा। इतना उसका क्रिएशन है, इतना क्रिएशन है उनका। तो रबीन्द्रनाथ ठाकुर के, रबीन्द्रनाथ ठाकुर ने सिर्फ़ साहित्य में ये गाना, गाने लिखा है, गाने में सुर दिया है, ऐसा नहीं है। उन्होंने एग्रीकल्चर उसके ऊपर भी उसने लिखा है। उन्होंने, आप लोगों को पता होगा कि उन्होंने उन्होंने आत्मा जो हमारा है स्पिरिचुअल आत्मा स्पिरिट उसके ऊपर भी उसने लिखा है। उन्होंने जोरासांको ठाकुर बाड़ी जो है हमारे कोलकाता में, उसने वहाँ पर प्लानचेट भी किया था उन्होंने। अपने भाइयों के साथ मिलकर उन्होंने प्लानचेट भी किया था और उन्होंने उसका वर्णन भी किया है एक जगह। तो और भी बहुत जगह था जहाँ पर उन, उन वो इंटरेस्ट थे बात करने के लिए। वो सोच और आज तो आज हमारे देश का जो आज का परिस्थिति है, जो कोविड नाइन्टीन को लेकर एक पेंडेमिक चल रहा है पूरे देश में, आपको पता है अट्ठारह जब इसके पहले भी वहाँ से रविन्द्रनाथ जब शांति निकेतन का प्रतिष्ठा हो गया था, तब वहाँ हमारे देश में एक और भी एक पेंडेमिक सिचुएशन हुआ था, जिसको हम ब्लैक फीवर कहते हैं, जिसका एक वैक्सीन तैयार किया था उपेंद्रनाथ ब्रह्मचारी, जो हमारे बंगाल का ही है। उन्होंने बनाया था बाद में। और इस बीमारी के बजाय से सुकुमार रॉय, जो सत्यजीत राय, जो मशहूर फ़िल्म डायरेक्टर सत्यजीत राय के जो पिताजी थे, वो भी, उसका भी मौत इसी फीवर से हुआ था। तब उस समय रविंद्रनाथ ठाकुर ने आयुर्वेद का आयुर्वेद का भी उन्होंने प्रैक्टिस किया था। उसने आयुर्वेद के लिए उन्होंने एक पंचतिक्त बोल के एक पाचन पाचन बोलते हैं हम लोग उसको, वो बनाया था उन्होंने। और उस सारे शांति निकेतन में जितने भी स्टूडेंट्स थे उस समय सबको खिलाते थे। वो और वो उसका मानना मानना ये था कि इसी के वजह से शांति निकेतन के कोई भी स्टूडेंट्स इसी में, इस ब्लैक फीवर में आक्रांत नहीं हुए थे। तो उसका ये जो आयुर्वेद जो शास्त्र है, इसके, इसमें भी उसका इंटरेस्ट था, इसमें भी उसने लिखा है, चर्चा किया है, उन्होंने बात किया है। तो आ, ये बहुत जगह है उनके लेकर आधे घंटे के समय में तो हम बोल ही नहीं पाएँगे। तो हम आ, उनका जितना भी क्रिएशन है उसमें से वो बहुत अच्छा पेंटर भी थे। तो हम हम जिसके बारे में आज बात करने जा रहे हैं वो है उनका शिक्षा। शिक्षा को लेकर रविंद्रनाथ ठाकुर का क्या थ्योरी था, उसने क्या सोचा था उन्होंने थिएटर शिक्षा को लेकर। तो इसके पहले मैं थोड़ा सा एक आपको एक इंट्रोडक्टरी देना चाहता हूँ। शिक्षा का एक बड़े पैमाने से जो उसका हो रहा था उस समय अट्ठारह अट्ठारह शताब्दी में एमिल जॉन जैक रूसो बोल के एक शिक्षाविद था, दार्शनिक फिलोसोफर, जो जिन्होंने एमिल एक ग्रंथ लिखा था, एमिल। तो उस ग्रंथ में उन्होंने एजुकेशन, मॉडर्न एजुकेशन का सिस्टम क्या होगा, इसके ऊपर उन्होंने पूरा लिखा था। उसको लेकर पूरे दुनिया में एक हलचल मचा था उस समय और शिक्षा का जो कन्वेंशनल ट्रेडिशनल जो एक आइडिया था उससे हटकर एक नए सोच के तरफ दुनिया बढ़ने लगा। तो रूसो से स्टार्ट हुआ था वो जर्नी यूरोप में। फिर रूसो का जो बोलना था उस एमिल गोंथे में कि लर्निंग बाय डूइंग, ये जो थ्योरी है, लर्निंग बाय डूइंग का जो थ्योरी है, इस थ्योरी का जन्म हुआ और उसको आगे बढ़ाया। उसके बाद में जो आया जर्मन, और भी एक बड़ा जर्मन शिक्षाविद है, दार्शनिक जो है, उसका नाम है फ्रॉयबेल। फ्रॉयबेल उसका नाम है, आ, पूरा नाम है उसका August Frederick Wilhelm August Froebel. वो जर्मन शिक्षाविद है और उसका स्लोगन था let let us come let come live for the children, ये उसका स्लोगन था। उन्होंने क्या किया था, उन्होंने जो रूसो ने बताया था उसका एक उन्होंने इम्प्लीमेंटेशन किया था। कैसे किया था? आप आज जो किंडरगार्टन के बारे में बात करते हो, बच्चों को भेजते हो स्कूल में किंडरगार्टन को, इसी किंडरगार्टन का उन्होंने स्थापन किया था जर्मन में। इस किंडरगार्टन से ही उनका जो लर्निंग बाय डूइंग थ्योरी का, वो उसका एक रूसो का जो लर्निंग बाय डूइंग थ्योरी का उसका एक प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन हुआ। और उसने क्या किया, उसने उसमें ये जोड़ दिया था फ्रॉयबेल ने कि एडुकेशन थ्रू द नेचर, प्रकृति के साथ कैसे शिक्षा को हम आगे बढ़ा सकते हैं, कैसे शिक्षा करते हैं। और उसका यही था कि जो भी बच्चा है वो नेचर से सीखते हैं तो उसको नेचुरली शिक्षित करना चाहिए। उसके बाद आया हमारा जॉन डिवी। आज आप लोग जो प्रोजेक्ट मेथड के बारे में बात करते हो, पूरे सारे दुनिया में जो प्रोजेक्ट मेथड आज फेमस हुआ है, हमारे स्कूलों में, इंग्लिश मीडियम में, बंगाली मीडियम, सरकारी राज्य के जितना भी स्कूल है सब में आज प्रोजेक्ट बहुत चलता है, बच्चे प्रोजेक्ट करता है, कोई भी काम हो प्रोजेक्ट चलता है। तो ये प्रोजेक्ट मेथड है, जो प्रोजेक्ट मेथड, तो उसको उसका जो इंट्रोड्यूस करवाया था वो जॉन ड्यूई, जॉन ड्यूई करवाया था, जो अमेरिकन का, जिसने लेबोरेटरी स्कूल का प्रतिष्ठा किया अपने अमेरिका में। तो अमेरिका में उसने एक लेबोरेटरी स्कूल का प्रतिष्ठा किया और उसमें उसने किया एक ही वही लर्निंग बाय डूइंग थ्योरी को लेकर ये सब आगे बढ़ा रहा था, एक एक करके एक एक अपना अपना कॉन्सेप्ट को डेवलप कर रहा था। तो शिक्षा का जो हमारा एडुकेशन का जो मतलब था पहले, उससे एक बड़े पैमाने में अभी सोचने लगा है सारे लोग कि एडुकेशन को क्या, एडुकेशन का डेफिनेशन अभी क्या होना चाहिए, कैसे एडुकेशन देना चाहिए, हमारे मॉडर्न एडुकेशन का सिस्टम क्या होना चाहिए, उसका थ्योरी क्या होना चाहिए जिससे बच्चे को हम एडुकेट कर सके। एडुकेट, एडुकेशन का मतलब आ, ये एक मतलब बहुत बड़े स्तर से सोचना है। एडुकेशन का मतलब बहुत छोटे स्तर से नहीं है, एडुकेशन का एक बड़ा बिग डेफिनेशन है उसका।
तो ये सब जब चल रहा था यूरोप में तो हमारे भारतवर्ष में भारतवर्ष में पीछे नहीं था। उस समय भारतवर्ष में भी काम चल रहा था। क्या चल रहा था भारतवर्ष में? भारतवर्ष में भी कुछ लोग थे हमारे, कुछ व्यक्ति जिसने उसी समय पे हमारे देश का जो सामाजिक, हमारे देश का जो राजकीय शिक्षा था, शिक्षा का जो पैटर्न था, उसको लेकर उन्होंने भी रेवोल्यूशन किया, उन्होंने भी बात करना शुरू किया, उन्होंने भी अपना, अपने अपने आइडिया को इम्प्लीमेंटेशन करना शुरू किया। उसमें हम जिन लोगों का नाम ले सकते हैं वो रबीन्द्रनाथ ठाकुर तो है, उसके बाद स्वामी विवेकानंद है, गांधी जी है। गांधी जी का अपनी बुनियादी शिक्षा के बारे में आप सबको पता है, गांधी जी का बुनियादी शिक्षा। तो गांधी जी है, ऋषि अरविंद है, सर आशुतोष मुखोपाध्याय है, ऐसे बहुत सारे लोग। और गुजरात के फेमस एक है जो है गिजूभाई पटेल। इनको हम भूल नहीं सकते क्योंकि प्री प्राइमरी का इंट्रोड्यूस इंट्रोड्यूस किया इन्होंने और उनका स्लोगन था बालदेव भवा, जिसने बोला था, बोल के उनने शिक्षा का प्री प्राइमरी, जो हम प्राइमरी स्कूल में जाने से पहले जो शिक्षा देते हैं आज हमारे भारत में, तो उसका उन्होंने वहाँ पर इंट्रोड्यूस किया था गिजूभाई पटेल। तो ऐसे चल रहा था। रबीन्द्रनाथ ठाकुर ने रबीन्द्रनाथ ठाकुर ने भी इसका इम्प्लीमेंट इसका, इसके लिए सोचना, उसका जो सोच है वो रख रहा था अपने ऊपर। तो उन्होंने कहा था कि जो सामाजिक स्कूल है और जो राजकीय स्कूल है, इनमें ज़्यादा बहुत अंतर नहीं है, लेकिन वो पूरे स्कूल व्यवस्था के खिलाफ थे रबीन्द्रनाथ ठाकुर। उन्होंने बोला था, उन्होंने स्कूल के लिए ये लिख दिया था, उनके जो शिक्षा ग्रंथ है उन्होंने लिखा है, शिक्षा के ऊपर जो एक किताब लिखा है उसमें उसने साफ साफ ये कहा है कि स्कूल एक फैक्ट्री है, स्कूल लाइक अ फैक्ट्री, और उसमें बच्चे जाते हैं और वो एक जैसे फैक्ट्री में आप स्विच ऑन करते हो मशीन चलता है, वैसे मशीन के तरह वो चलते हैं और बाद में चले आते हैं घर में जाके। तो ये है स्कूल को उसने इसके साथ, फैक्ट्री के साथ उसने तुलना की थी। वो जो हमारे वेस्टर्न जो एजुकेशन सिस्टम चल रहा था रविन्द्रनाथ टैगोर के इस टाइम पे, तो उसको उसने घोर विरोध किया था कि ये जो एजुकेशन पैटर्न है ये सिर्फ लेबर तैयार कर रहा है, तो हमें ऐसे एडुकेटेड नहीं करना है अपने बच्चों को, अपने ऐसे एजुकेशन नहीं देना है। वो, वो उसने रविन्द्रनाथ टैगोर ने बोला था कि हमारा जो मातृभाषा है, हमारा जो मातृभाषा है वो मातृ दूध जो है, हम बोलते हैं, हम दूध पीते हैं अपने माँ की, बोलते हैं माँ के दूध पीने का जो दूध पीने का जो फीलिंग्स है, जो उसका जो फ़ायदा है, वही है अपना मातृभाषा। तो हर बच्चों को अपने मातृभाषा का सीखना ज़रूरी है और अपने मातृभाषा में विदेशी भाषा का चर्चा करना उसको ज़रूरी है, तब जाके वो शिक्षा की ओर बढ़ेगा बच्चा। तो रविन्द्रनाथ ठाकुर ने अपना जो थी, अपना एक थ्योरी रखा एजुकेशन एजुकेशन शिक्षा के ऊपर। उसने क्या किया, उसके थ्योरी को उसने इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए उसने शांति निकेतन हमारे बंगाल में, वेस्ट बंगाल में बीरभूम एक डिस्ट्रिक्ट है, जहाँ पर बोलपुर नाम का एक जगह है, जहाँ पर उन्होंने शांति निकेतन एक स्कूल का प्रतिष्ठा किया। रविंद्रनाथ ठाकुर का जो वो वैदिक जो है, आध्यात्मिक वैदिक जो सोच है उनका, तो उन्होंने उस तरह से सोचा था कि हम शिक्षा को इसी तरह से आगे बढ़ा सकते। उसका जो शिक्षा देने का जो पैटर्न था, उसमें उसने जो पहले हमारा परंपरा था हमारे देश का, गुरुकुल का जो प्रथा था, जो वैदिक उपनिषद में जो लिखा है हमारा, सा विद्या जा विमुक्तेव, ये जो हमारा उपनिषद का जो वक्तव्य है, जो बात है, उसने उस पर ध्यान दिया ध्यान दिया। उसने गुरुकुल से, गुरुकुल प्रथा का प्रचलन किया। उन्होंने गुरु शिष्य जो परंपरा है उनको वहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन किया शांति निकेतन में। उन्होंने आ, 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 ऐसे एक शिक्षा का वहाँ पर स्थापन किया रविंद्रनाथ ठाकुर ने, जो नेचर, जो लर्निंग बाय डूइंग तो है ही, रूसो, फ्रॉयबेल, ड्यूई, वो जो चल रहा था उसी का एक इम्प्लीमेंटेशन यहाँ पर भारत में तो हो ही रहा था लर्निंग बाय डूइंग का। तो उसके साथ साथ उन्होंने भी वो भी वही जो फ्रॉयबेल ने बोला था कि नेचर के साथ, फ्रॉयबेल ने एक बात कहा था कि एक बच्चा एक पेड़ की तरह होता है, एक पेड़ को आप जितने अच्छे से उसका आप देखभाल करोगे वो उतने अच्छे से बड़ा होगा, उतने अच्छे से वो फल फूलेगा, वो भर फल फूल देगा। तो वैसे एक बच्चा भी है, अगर आप एक बच्चे को सही ढंग से ठीक ठाक एक पेड़ की तरह अगर लालन पालन करते हो उसका, तो वो बच्चा भी एक दिन फल फूल दे के आपको भी फल फूल देगा, सही तरह से फल फूल ये सब देगा आपको। तो वो जो फ्रॉयबल का सोच था, एक बच्चा लाइक अ ट्री, एक वो चिल्ड्रन लाइक अ ट्री, तो उसी को रविंद्रनाथ टैगोर ने यहाँ पर भी शांति निकेतन में भी इसका इम्प्लीमेंटेशन उन्होंने खुद कर दिया। उन्होंने भी यहाँ पर ने एडुकेशन थ्रू द नेचर किया। आज भी आप शांति निकेतन में जाओगे तो आप देख पाओगे वहाँ पर वह वो एक आश्रमिक, जो आश्रम में जो शिक्षा होता है, शिक्षा का जो दान होता है आश्रम में, तो वो एक आश्रमिक शिक्षा का उसने वहाँ पर एक स्टार्ट किया कि यहाँ पर बच्चे रहेंगे, एक गुरु शिष्य परंपरा की तरह रहेंगे, वहाँ पर एक सिस्टम रहेगा जहाँ पर बच्चे प्रकृति के बीच वो पढ़ाई करेंगे। वो पेड़ के नीचे क्लास चलाते थे रविंद्रनाथ ठाकुर ने। ये सब आप लोग थोड़ा बहुत जानते ही होंगे कि शांति निकेतन में बाहर में खुले जगह पे मैदान पे बैठ के पेड़ के नीचे चलते चलते ऐसे शिक्षादान करते थे रविंद्रनाथ ठाकुर ने। और शिक्षादान करने का पैटर्न क्या है उन्होंने, रविंद्रनाथ ठाकुर ने बोला था कि सिलेबस, हम जो सिलेबस बनाते उनका एक बात मैं पहले कह दूँ, उनका थ्योरी का जो आ, सबसे अहम मुद्दा था, उन्होंने ये बोला था रबीन्द्रनाथ ठाकुर ने कि शिक्षा का मतलब सिर्फ इंफॉर्मेशन गैदर करना नहीं है। शिक्षा का मतलब सिर्फ इंफॉर्मेशन गैदर करना नहीं है। एक बच्चे के अंदर में जो हुनर है, एक बच्चे के अंदर में जो शक्ति, जो एनर्जी, जो उनका क्रिएटिविटी छुपा हुआ है, उसको बाहर लाना, ये शिक्षा का लक्ष्य होना चाहिए कि उसके अंदर क्या है, उसको बाहर लाना कैसे, बाहर लाना लाना है। और ये तभी आ, आ सकता है जब एक बच्चों को आप नेचर के साथ आप उनको बड़े करते हो, बड़ा करते हो, उसको लालन पालन करते हो प्रकृति के बीच में। तो ये इस ये था रबीन्द्रनाथ ठाकुर का एक सोच। उन्होंने ज्ञान को नहीं, सिर्फ उन्होंने अपने शिक्षा में ज्ञान, भाव, शिक्षा का ज्ञान, भाव और कर्म, ये तीनों को जोड़ा था उन्होंने कि शिक्षा में सिर्फ ज्ञान नहीं होगा, उसमें भाव भी होगा, उसमें कर्म भी होगा। तो इन ये ये था उनका शिक्षा के लेकर उनका पहला जो अहम उसका थॉट था, जो चिंता था। तो ये ये सबसे अहम था उनका। अभी उन्होंने क्या किया कि शिक्षा में सिलेबस, जो सिलेबस उन्होंने सामाजिक स्कूल में जो चलता है, सामाजिक और राजकीय स्कूल जो चलता था उस समय पे, रबीन्द्रनाथ ठाकुर के समय में, उस समय उन्होंने कहा था कि यहाँ पर जो सिलेबस है, ये सिलेबस नहीं है। सिलेबस ऐसा नहीं होना चाहिए जो सिर्फ इनको इन्फॉर्मेशन देता रहे, इन्फॉर्मेशन देता रहे। शिक्षा ऐसा होना चाहिए को जो शिक्षा उस बच्चे के अंदर में जो हुनर है, उसका जो क्रिएटिविटी है, उसको बाहर ला सके। तो इसके लिए आपको वो हर शिक्षा को, हर हमारे देश में, हमारे ज़िंदगी में जितना भी रिसोर्सेस है, सबको आपको यहाँ पर इंक्लूड करना पड़ेगा। हमारे और उसने क्या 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 उसमें जोड़ा था उसने, वो जब शांति निकेतन में जो उन्होंने जो बनाया था अपने शिक्षा का, जो उन्होंने अपने स्कूल के लिए जो उन्होंने सिलेबस बनाया था, तो उसमें उन्होंने सब कुछ जोड़ा था, सब कुछ, एवरीथिंग। उसमें उसने विज्ञान भी जोड़ा था, उसने लिटरेचर भी जोड़ा था, उसने उस उसमें उसने खेती करना भी जोड़ा था, खेती करते उसमें उसने जो बाहर का काम है वो आ, मतलब आ, आ, जंगल साफ करना ये भी डाला था उसने। उसमें उसने साफ सफाई भी रखा था। वहाँ पर उसने जो योगा है, योगा भी रखा था, योगा व्यायाम जो है वो भी रखा था। उसमें उसने नाटक को, संगीत को, पेंटिंग को, वो हर चीज़ को उसने जोड़ा था अपने एजुकेशन के सिस्टम में कि एक छात्रा को इस हर चीज़ पे ज्ञान होना चाहिए, ये हर चीज़ इस सिलेबस में आना चाहिए, तभी जाकर एक बच्चों के जो अपने अंदर में जो उसका सोच है वो बाहर आएगा। तो उन्होंने जो, उन्होंने तीन बात कही थी, उनका जो शिक्षा को लेकर उनका तीन जो मेन जो बात, तीन आ, आ, मैं क्या बोलूँ उसका जो हाँ थॉट का जो तीन जो इम्पोर्टेंट पॉइंट था वो उन्होंने बोला था कि शिक्षा का तीन लक्ष्य है जो उनका, उनके हिसाब से। एक था फ्रीडम, आपको बच्चों को फ्रीडम देना है, पहला बात यह है। दूसरा बात यह है कि उसका जो क्रिएटिविटी है उसको बाहर लाना है। क्रिएटिविटी मतलब उसके अंदर में जो जो भी है, उसके अंदर में जो चल रहा था उस, उसको आपको बाहर लाना है। ये शायद ये फिर से टेक्निकली ये फिर से शायद टेक्निकली कुछ प्रॉब्लम चल रहा है हमें। ये हमारा वाईफाई में थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा है इसलिए शायद। चलिए अभी ठीक है। हम्म हम्म था ये बीच बीच में। तो रबीन्द्रनाथ ठाकुर ने ये बोला था कि आ, उन्होंने एजुकेशन के जो तीन लक्ष्य होना चाहिए, फ्रीडम देना चाहिए बच्चों आ, उसका विकास डेवलपमेंट जो कराना चाहिए उनका, और तीन नंबर है सक्रिय होना चाहिए, नेचर के साथ उसका सक्रिय, नेचर के साथ उसका नहीं कर पा रहा हूँ, ये बार बार कैसे हो रहा है। नेचर ये बहुत ज़्यादा हो रहा है अभी। आप लोग सुन पा रहे हो मुझे ठीक ठाक, क्योंकि ये बहुत यहाँ पर डिस्कनेक्ट हो रहा है।
तो ये ये तीन था उनका कि फ्रीडम देना है बच्चों को और उनका जो अंदर का जो क्रिएटिविटी उसको बाहर लाना था। और तीन नंबर था उसको प्रकृति, नेचर के साथ उसका जो एक्टिविटी है उसको, उसमें उसको सक्रिय होना है। ये तीन लक्ष्य था उनके। और इसी की इस, इसी इस, इसी सोच के साथ, लक्ष्य के साथ उसने अपना थ्योरी रखा था एजुकेशन के ऊपर। और उसमें उसने हर चीज़ को जोड़ा था एजुकेशन के ऊपर कि एक बच्चा जब पढ़े तो उसको सिर्फ दैहिक, उसका पहले उसका फिज़िकली उसका फिटनेस होना चाहिए, इसलिए उसने योगा, व्यायाम ये सब करवाते थे कि उसको एक फिज़िकली फिटनेस होना चाहिए। देखिए, हम एक बात आज कर कहना चाहिए, आप मैं चाहूँगा आप लोगों को कि एक आदमी, एक एक व्यक्ति जो है, एक व्यक्ति का पहचान जो है, एक व्यक्ति का, अगर आप लोग सुन पा रहे हो कोई मुझे कमेंट करके बताइए प्लीज़ कि हाँ सुन पा रहे हैं, क्योंकि मुझे पता नहीं चल रहा है। आ, ओके, thank you. तो आ, हेलो, अभी सुन रहा है सर। तो टेक्निकली कुछ प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पर, तो अभी हो जाएगा ठीक शायद। ये, मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि एक व्यक्ति का आप जब उसका आ, उसका व्यक्ति का जो आप असेसमेंट करोगे ना, तो उसको चार हिस्स, चार चीज़ों को नज़र में रख के करते हैं हम लोग। एक तो है उसका, आप, आप लोग आईक्यू के बारे में सुना होगा, इंटेलेक्चुअल क्वेश्चंस। तो चार चीज़ आज मैं बोलूँगा। ओके, सही बोला आपने। अभी ईयरफोन हटा दिया मैंने, अभी सुनाई दे रहा है आप लोगों को? हाँ, शायद ईयरफोन की वजह से भी हो सकता था। अभी अभी सुनाई दे रहा है ना शायद? हेलो, हाँ सुनाई दे रहा है, चलिए। हाँ, तो हम क्या करते हैं फिजिकल क्वेश्चन, आप लोग आईक्यू के बारे में सुना है, तो मैं चार चीज़ बोलना चाहूँगा आपको कि एक व्यक्ति का फिजिकल क्वेश्चन पीक्यू, उसका फिजिकल क्वेश्चन कैसा है ये भी आपको देखना है। फिजिकल क्वेश्चन उसका क्या है, उसका फिजिकल क्वेश्चन क्या है। फिर आता है आपका उसका इमोशनल क्वेश्चन कैसा है, उसका इमोशनल क्वेश्चन उसका कैसा है, इमोशन क्या है, उसका इमोशन कैसा है, वो भी देखना देखना होगा आपको। मैं बहुत छोटे स्तर से जस्ट टच करके जा रहा हूँ, इसका एक विस्तार सा और भी डिस्कशन हो सकता है।
फिर उसके बाद आता है इंटेलेक्चुअल क्वेश्चन क्वेश्चंस उसका इंटेलेक्चुअल क्वेश्चंस क्या है, जो आईक्यू बोलते हो आप। चार नंबर आता है स्पिरिचुअल क्वेश्चंस उसका स्पिरिचुअल क्वेश्चंस क्या है। ये चार चीज़ों को लेकर आप एक एक इंसान को आप एसेस कर सकते हो कि ये इंसान कैसा है, इसका फिजिकली ये फिजिकली क्वेश्चंस क्या है इसका इसका इमोशनल क्वेश्चंस क्या है, इसका इंटेलेक्चुअल क्वेश्चंस क्या है, इसका स्पिरिचुअल क्वेश्चंस क्या है। ये सब मिला के एक आदमी, एक इंसान बनता है। तो इस सबको आप अगर रविन्द्रनाथ टैगोर की थ्योरी को देखोगे, एजुकेशन को, तो ये चारों चीज़ उसने इसमें इस्तेमाल किया था। उसने फिजिकल को सेंस किया, इस्तेमाल किया था कि एक, एक इंसान को, एक बच्चों को फिजिकली स्ट्रांग हो रहे उसके लिए चार तरह तरह की खेल कूद, दौड़ा दौड़ी, बहुत कुछ उसने इस्तेमाल किया था। उसमें उसने आ, अपने सिलेबस में उसने डाला था। उसने आ, उसका इमोशनल इमोशनल इमोशन को उसने जागृत करने के लिए उसने ध्यान, योग, लोगों के साथ मिलना, बाहर जाके लोगों के साथ जो आसपास के गांव है वहाँ जाकर किसी कोई किसी कोई अगर बीमार पड़ गए तो उसको कैसे हेल्प किया जाए, ये सब चीज़ों को उसने जोड़ा था। शांति निकेतन स्कूल के आसपास के गांव को साफ़ सुथरा रखना, ये सब चीज़ों को जोड़ा था अपने सिलेबस में। वो स्टूडेंट को लेकर जाते भी थे। वो संडे में, हर संडे में एक होता था कि वहाँ के शांति निकेतन में जो जंगल साफ करते थे जाके, किसी ज़रूरतमंद को हेल्प करना है, वो भी इस इसमें ये स्टूडेंट लोग करते थे शांति निकेतन के। फिर तीन नंबर जो हमने बोला कि उसका इंटेले इंटेलेक्चुअल क्वेश्चन क्या है, उसके लिए उसने रविन्द्रनाथ ठाकुर ठाकुर ने उस उसके लिए भी वो भी आ, उसने इस सिलेबस में डाला था कि उसके बच्चों को बच्चों का जो इंटेलेक्चुअलिटी है, जो उसका अंदर का जो हुनर है वो बाहर आए, इसके लिए उसने बहुत सारे सब्जेक्ट को उसमें जोड़ा था। आपको पता है कि रविन्द्रनाथ ठाकुर ने शिक्षा देने के लिए बच्चों को एक नाटक लिखा था उस समय पे, जो इंग्लिश सिखाने के लिए सिर्फ, मतलब सहज सरल तरह तरह तरीका से उसने नाटक बच्चों को सिखाने के लिए उसने किंग एंड द रिबल, ये नाटक है किंग एंड द रिबल बच्चों के लिए है, जो बांग्ला में राजा और राजद्रोही नाम से जाना जाता है। तो ये नाटक उसने लिखा था सिर्फ बच्चों को सही तरह से कैसे, मतलब सहज सरल तरह से कैसे बच्चों को अंग्रेजी सिखाया जाए, तो ऐसे तरह तरह की सोच उसने उसमें इस्तेमाल किया था। और स्पिरिचुअल स्पिरिचुअल जो है क्वेश्चन के बारे में मैंने बताया तो वो भी उसने यहाँ पर ऐड किया था। वहाँ पर ध्यान ध्यान, योगा, ये सब के उपनिषद, वेद, ये सब भी पढ़ाया गया वहाँ पर। वो सब के हमारे भारत का जो परंपरा है, जो हमारा ट्रेडिशन है, उसको भी वहाँ पर सिखाया गया है कि जो हमारे जड़ से जुड़ा है, हमारे जुड़े रहे, हम हम अगर हम अपने संस्कृति, अपने जो कल्चर है उसके साथ भी जुड़ा रहे, तो उसके लिए भी उसने वहाँ पर कोशिश किया था। तो ये चारों चीज़ों को लेकर उसने जो शिक्षा का जो तीन मेन लक्ष्य था उनका कि बच्चों को उनको बच्चों को विकास डेवलप करना, उसके अंदर के क्रिएटिविटी को बाहर लाना उसको प्रकृति के साथ सक्रिय रहना उसको, ये सब लक्ष्य को लेकर उसने अपने थ्योरी को एजुकेशन थ्योरी को उस समय पे भारत में उसने इम्प्लीमेंट किया था शांति निकेतन में। तो ये था मोटा मोटा हिसाब से इसका एक विस्तार हो सकता है हर एक चीज़ को लेकर डिस्कशन हो सकता है बहुत जगह तरह की। इसका कक्षा कक्ष में कैसे इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको लेकर भी एक चर्चा हो सकता है बहुत टाइम से। आ, लेकिन उसके लिए टाइम बहुत कम है कि हम लोग हम रविंद्रनाथ ठाकुर जो बात बोल रहे थे शिक्षा के ऊपर उसको हम कैसे अपनी कक्षा में इस्तेमाल करें। कैसे उसको इस्तेमाल किया जा सकता है? रविंद्रनाथ ठाकुर कैसे करते थे उस चीज़ को अपने स्कूल में, रवि शांति निकेतन स्कूल में वो कैसे कर अपने आश्रम में कैसे करते थे उसका इस्तेमाल? तो उसको लेकर भी एक डिस्कशन हो सकता है। तो उसने ये एक बात बोला था अंत में मैं ये बोलना चाहूँगा। रविंद्रनाथ ठाकुर ने ये बोला था कि एक गुरु जो शिक्षक है, शिक्षक को उसने बोला था कि शिक्षक जो पिता माता सक्षम नहीं है अपने बच्चों को शिक्षा देने में या फिर वो मजबूरी है उसको तो उसको तो बाहर भेजना ही पड़ेगा दूसरे के पास शिक्षा देने के लिए। तो उस बच्चे को स्कूल जाना ही पड़ेगा, शिक्षक के शिक्षक के पास जाना पड़ेगा। तो इस समय में एक शिक्षक का भूमिका अपने पिता माता की तरह होना चाहिए। पिता माता जैसे एक बच्चे को प्यार के साथ बड़ा करते हैं उसको तो वैसे एक पिता माता के रूप में उसका भूमिका होना चाहिए। और एक शिक्षक एक बच्चे के लिए एक पायोनियर की तरह काज करेंगे, एक पायोनियर, एक पथ प्रदर्शक जो पथ दिखाएँगे, जो कैसे कौन कौन से किस रास्ते से आपको जाना है, वो एक पथ, एक पायोनियर की तरह उस बच्चों के साथ उसको रहना चाहिए। क्योंकि उस समय पे जो शिक्षा, शिक्षक का जो धारणा था, अवधारणा था हमारे देश में, उसको लेकर रविन्द्रनाथ ठाकुर ने बात किया था। अभी भी है हमारे देश में, ऐसा नहीं है। ऐसे बहुत सारे हमारे बात नॉलेज में आता है, हमें न्यूज़ में हम देखते भी है, शिक्षक छात्र के साथ शिक्षक का जो व्यवहार है वो कैसा है। तो उसने बोला था कि एक शिक्षक हमेशा बच्चों को एक पायोनियर की तरह और एक पिता माता के रूप में वो आ, पालन करे बच्चों की। इसलिए उसने एक गुरु शिष्य परंपरा का एक स्थापन किया था। उसने शिक्षक की ज़्यादा गुरु कहने में ज़्यादा उन्होंने इसको इम्पोर्टेंस दिया कि शिक्षक को गुरु कहा गया। वह शांति निकेतन में गुरु कहा जाता है शिक्षा शिक्षक को। तो मोटा मोटा तौर पे ये था हमारा रविंद्रनाथ ठाकुर के शिक्षा को लेकर <clears throat> एक छोटा सा एक प्रस्तुति एक्सपीरियंस मेरा भी अभी शांति निकेतन में बहुत बार गया हूँ मैं। मेरा भी अभी मेरा ये इसी सब्जेक्ट के ऊपर एजुकेशन के ऊपर ही मेरा भी अभी हाँ पीएचडी कंप्लीट हुआ है। तो बहुत चीज़ बोलना था और भी समय बहुत कम है तो बोल नहीं पाया और ये टेक्निकली वजह से मेरे बहुत कुछ मेरे दिमाग में से चला भी गया यहाँ पर ध्यान देते देते। तो अगर कोई कुछ चीज़ छूट भी गया होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हो, मैं उत्तर दे दूँगा। या फिर हम एक काम कर सकते हैं अभी अभी शायद साढ़े चार बज गया है। हाँ तो आप लोग ये कर सकते हो कि आप लोग पाँच मिनट के लिए आप लोग एक कुछ सवाल है किसी के मन में तो आप पूछ सकते हो रविंद्रनाथ के बारे में तो हम उसका जवाब देंगे। अगर मालूम है तो हम ज़रूर उसका जवाब देंगे कि कुछ भी सवाल हो सकता है रविंद्रनाथ के ऊपर। आज रविंद्रनाथ ठाकुर का जन्मतिथि है। एक्चुअली आज जन्मतिथि सात सात तारीख है तो अंग्रेजी को लेकर आज है, लेकिन हमारे वो बैसाख में हुआ था। बैसाख में उसका तो हमारे उनके घर में जो जोरासांको जाओ जो हमारा कैंपस है, हम जहाँ पर पढ़े पढ़े थे, जहाँ से हमने ग्रेजुएशन किया, masters, M Phil, P H D सब कुछ किया, तो उसका घर है जोरासांको कैंपस, जोरासांको ठाकुरबाड़ी कहते हैं हम लोग उसे। तो जोरासांको ठाकुरबाड़ी को अब ठाकुरबाड़ी में जो होता है वो पच्चीस बैसाख होता है, पच्चीस तारीख को होता है, बैसाख में पच्चीस तारीख बंगाली कैलेंडर के हिसाब से, तो वो कल है, आठ मई को है। तो आज तो सात मई है, तो सात मई अंग्रेजी के हिसाब, इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से, तो हमारे यहाँ पर जो होगा बंगाल में कल ही होगा, कल पच्चीस बैसाख है तो वहाँ पर मनाया जाएगा। तो आज हम सात अगस्त को आज भी करते हैं, क्योंकि आज जानते, तो ये हमारे एक पुण्य तिथि है हमारे लिए रविंद्रनाथ। जो लोग कभी नहीं आया वो ज़रूर आए, मैं आप लोगों को आमंत्रित करना चाहूँगा, आप लोग आए जोरासांको कैंपस में और देख के जाए जोरासांको ठाकुरबाड़ी में रविंद्रनाथ ठाकुर के घर में घूमे आप पूरे, वो अभी म्यूजियम बना है, आप देखिए तो आपको पता चलेगा एक इंसान अपनी ज़िंदगी में ये कैसे कर सकता है, ये हम, ये अकल्पनीय है, हम कल्पना भी नहीं कर सकते ये कैसे कर सकते। और इतना वो सिर्फ हमारे लिए एक गीतिकार या फिर गाना रचयिता नहीं है, राष्ट्रगान रचयिता नहीं है, एक साहित्यकार नहीं है, ज़िंदगी के हर पल में वो एक समाज सुधारक है, वो एक पद, एक फिलोसोफर है। He is a great man. वो शायद ही हज़ार सालों में ऐसे एक बार आता है हमारे लिए। वो सिर्फ हमारे भारतीय नहीं, वो हमारे इंसान के लिए भी गर्व की बात है कि ऐसे इंसान के बीच में हम लोग, हम ऐसे भी बीच आए थे ऐसे इंसान। तो आप ज़रूर रविंद्रनाथ ठाकुर को और भी जानें, उसको पढ़े, और कलकत्ता में आए तो ज़रूर उनके घर में जाइए, उसको देखिए तो और भी पता चलेगा। तो एक हम पाँच मिनट के लिए हम शुरू कर सकते हैं, तो आप लोग अगर चाहो कोई प्रश्न पूछने के लिए पूछ सकते हो प्लीज़।
प्रशांत वरीवा उसे ठाकुर दा के लिए प्यार आपको देखते बनता है, आपको देखते बनता है। अच्छा। एक्चुअली ऐसा है, रविंद्रनाथ टैगोर नहीं है, वो ठाकुर ही है। तो क्या है, अंग्रेज़ का, अंग्रेज़ जो था उसका क्या है, वो तो गलत प्रोनाउंस करते थे उसका, तो टैगोर बना दिया, तो सब टैगोर टैगोर कहते हैं, लेकिन हम लोग ठाकुर ही बोलते हैं। मैं तो ठाकुर ही बोलता हूँ, रविंद्रनाथ ठाकुर ही बोलता हूँ। तो टैगोर नाम से जाना जाता है ज़्यादा, क्योंकि आप किसी को टैगोर बोलोगे तो झट से पकड़ लेगा, लेकिन वैसे नहीं है, वो एक्चुअली रविंद्रनाथ ठाकुर है, वो टैगोर है। लेकिन हम ऐसे अभी बोल भी नहीं पाते क्योंकि रविंद्रनाथ ठाकुर खुद एक जगह पे वो टैगोर साइन किया था, रविंद्रनाथ टैगोर करके उन्होंने खुद साइन किया था, तो मतलब उन्होंने भी मान लिया था कि टैगोर को, तो उसने अप्रूव किया है, तो बोल सकते हैं आप लोग। लेकिन हम तो ठाकुर ही बोलते हैं, उसमें हम लोग ज़्यादा अपने अपना लगता है, वो अपने ठाकुर बोलते हैं तो अपना लगता है कि हाँ ठाकुर है हमारा। तो रविंद्रनाथ ठाकुर वैसे ठाकुर ही है हमारा, हमारी ज़िंदगी को, ज़िंदगी के पाठ पढ़ाने के लिए वो ठाकुर ही है। और ये ठाकुर तो हमारे लिए ठाकुर ही है, तो हम गर्व से बोलते हैं कि रविंद्रनाथ ठाकुर। हाँ बोल सकते, कोई बात नहीं, ठाकुर दा भी बोल सकते हो, हम हम सबका ठाकुर दा ही है। Suggest an authentic book for his biography. Rabindranath Thakur के ऊपर अब बहुत सारे बुक्स मिलेगा, हिंदी में कितना इसका, हिंदी और अंग्रेज़ी में तो बहुत ज़्यादा मिलेगा आपको, बांग्ला में तो है। आप में किसी भी किताब को पढ़ सकते हैं। आप सबसे बढ़िया ये होगा कि आप रविंद्रनाथ ठाकुर का किसी भी किताब ले ले तो आप उसमें विश्व भारती जो हमारा जो है उसका वो टैग लगा है, अगर विश्व भारती पब्लिकेशन है तो उसको आप ज़रूर लें, उसमें आपको ऑथेंटिकेट मिलेगा सब कुछ। कोई भी अंग्रेजी में या फिर हिंदी में जो भी किताब ले आ, तो उसमें आप ज़रूर देख लेना कि वो पब्लिकेशन किसका है, विश्व भारती है, विश्व भारती पश्चिम बंगाल का है या फिर दूसरे का। अगर विश्व भारती का मिल जाए आपको तो बहुत बढ़िया है, उसको आप ले सकते हो, उसमें ऑथेंटिसिटी का प्रॉब्लम नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि विश्व भारती में बहुत सारे प्रॉब्लम होता है कभी कभी, लेकिन उसमें जो इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा उनके बारे में वो सही होगा, उसमें कोई गलती नहीं होगा, वो सही सही इन्फॉर्मेशन देगा, तो वो आप ले सकते हो। राइटर कोई भी हो सकता है, लेकिन आप देख लेना पब्लिकेशन क्या है। रविंद्रनाथ के एडुकेशन के ऊपर अगर आप लोग जानना चाहते हो और भी ज़्यादा है उसका सोच क्या था, वो तो वो रविंद्रनाथ ठाकुर का शिक्षा के ऊपर, पार्टिकुलर एडुकेशन के ऊपर उसका एक किताब है, एडुकेशन उसका शिक्षा, बांग्ला में उसका नाम है शिक्षा, तो उसके ऊपर एक किताब ही है शिक्षा, तो उसको हिंदी में शायद शिक्षा या एडुकेशन अंग्रेजी में इस नाम से ट्रांसलेट किया गया हुआ है विश्व भारती से, तो वो आप पढ़ सकते हैं। उसमें पूरे थिएटर एडुकेशन के ऊपर पूरा उसने जितने भी ऐसे लिखा है उसने लिखा है, अपने विचार को लिखा है, पूरा है उसमें, तो वो आप पढ़ सकते हो।
What is the central problem with our mainstream system according to Rabindranath? What is the Vijay West? What is the central problem with our mainstream system according to Rabindranath? क्या है मतलब सिस्टम में क्या है? What is the central problem में क्या है? प्रॉब्लम तो बहुत सारा है, आप किस प्रॉब्लम के बारे में बात कर रहे हो ये पर्टिकुलर ये बोल दो तो मैं समझ में समझ जाऊँ। What is the central problem with the mainstream system? Mainstream system क्या एजुकेशन के ऊपर बोल रहे हो या फिर किस चीज़ में? And what are the dissimilarities in the teaching of Tagore? नहीं देखिए रविन्द्रनाथ प्रशांत जी आपको बोल रहा हूँ, रबीन्द्रनाथ ठाकुर और विवेकानंद का जो शिक्षा का जो दर्शन है, या फिर आप जितने भी शिक्षाविद या एडुकेशनिस्ट जो भी आए हैं हमारे देश में या बाहर में भी, किसी का लक्ष्य अलग अलग नहीं है, सबका लक्ष्य एक ही है कि रविन्द्रनाथ विवेकानंद ने भी ऐसे ही बोला था कि शिक्षा वो है जो आपके अंदर में ऑलरेडी है, वही शिक्षा है। विवेकानंद ने बोला, स्वामी जी बोला था कि शिक्षा वही है जो आपके एक इंसान के अंदर में है, उसको जगाना वही शिक्षा है। वो शिक्षा ऑलरेडी आपके बीच में है, आपको देने की ज़रूरत नहीं है, वो सिर्फ बाहर लाना है। तो एक बच्चों को हम दबाते हैं, एक बच्चे के अंदर है, वो जितने खुला छोड़ेगा उसको आप फ्रीडम दोगे, वो खुद सीखे सीखेगा नेचर के बीच से, क्योंकि नेचर ने हमें सब कुछ दे के भेजा है दुनिया में। तो हमारे बीच में वो शक्ति है, वो शिक्षा है हमारे अंदर में। शिक्षा को हम बड़े बड़े पैमाने में सोचे तो, छोटे पैमाने में कोई किताब पढ़ रहा है ये सब नहीं है। शिक्षा को अगर बड़े पैमाने में पैमाने में सोचे तो वो हमारे अंदर में है, ये विवेकानंद ने बोला था, रविंद्रनाथ ने भी ऐसे ही बोला था, हमारे अंदर में है जो शिक्षा, उसी को जगाना है। तो सो इसमें आप स्वामी विवेकानंद जी या फिर रविन्द्रनाथ ठाकुर, इसके हम डिफरेंस करने जाओ तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि उसका लक्ष्य सबका एक ही था, बस इम्प्लीमेंटेशन अलग अलग तरह से किया है। विवेकानंद ने तो इम्प्लीमेंटेशन किया था, उसका जो है बेलूर मठ है वो बाद में उस वहाँ पर उसने किया था, वो बाद में बेलूर मठ अभी शिक्षा वाला रामकृष्ण मिशन आश्रम का जो प्रतिष्ठा किया, तो वहाँ वहाँ पर भी मैंने जो बताया था अभी अभी आपको स्पिरिचुअल, आपका इमोशनल, आप उनका फिजिकल, ये सब कुछ उसने उसमें रखा था, उसका एजुकेशन में भी था स्वामी विवेकानंद का। तो उसके से इसमें बेसिक डिफरेंस नहीं है ऐसा कुछ। ओके, एजुकेशन सिस्टम में विजय जी अगर बोल रहे हो सेंट्रल सिस्टम में, और हमारे आपने बोला, आपका प्रश्न था कि what is the central problem with our mainstream system. Mainstream system उसने ऐसा नहीं, रविन्द्रनाथ ठाकुर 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 ने ये बोला था कि हमारा जो शिक्षा है, हमारा शिक्षा देने का पैटर्न क्या है अभी, आ, हम क्या करते हैं, हम किसी किताब को एक सिलेबस को ख़त्म करते हैं और उसको जाके एक एग्ज़ाम होता है, वो एग्ज़ाम में जाके हम उसको लिख के आ जाते हैं। रविन्द्रनाथ ठाकुर पता है आप लोगों को एक बात कहा था आज ये ख़राब भी लग सकता है कुछ लोगों को, लेकिन मैं बोलना चाहता हूँ ये, उसने बोला था उसने ग्रंथ में, उसी ग्रंथ में, एजुकेशन जो उसका किताब है उसमें बोला है कि जो लोग परीक्षा देने पे, देने के सेंटर में जाते हैं, जब स्कूल में परीक्षा होता है जिस दिन, उस दिन जाते हैं, और जो लोग, हम लोग चोता बोलते हैं, वो लोग ना नकल करता है स्कूल में, जो नकल करता है ना, वो जो लोग याद करके लिखता है उससे अच्छा है। ये रबीन्द्रनाथ ठाकुर ने बोला है अपनी शिक्षा एजुकेशन ग्रंथ में। क्यों बोला था ये बात उसने? उसने ये बोला था कि जो नकल करता है वो तो याद नहीं कर पाएगा, इसलिए वो किसी दूसरे चीज़ में लिख के गया है उसको लेकर और देख देख के लिख रहा है। लेकिन वो सबसे बड़ा चोर है जो घर में याद करके आया, जो अपने दिमाग में छुपा के चुरा के लाया है वो, और वो जाके वहाँ पर लिख रहा है, तो वो उससे बड़ा चोर है। तो हम लोग यही करते हैं ना, एक हमारा सिलेबस होता है, ख़त्म करता है स्कूल में, और एक टाइम पे आता है जब हम परीक्षा देते हैं, जो लिख पाते हैं वो पास हो जाता है, जो नहीं लिख पाते वो फेल हो जाता है। क्या ये होगा हमारा शिक्षा, हमारा एडुकेशन का ये लक्ष्य होगा कितने नंबर से वो पास हुआ है, ये होगा। अगर ये होगा तो आप 2011 के सेंसेक्स, हमारा जो सेंसेक्स था वहाँ से उसमें आप एडुकेशन को आप देखोगे तो हमारा आज का जो है, हमारा शिक्षा तो बढ़ता चला गया एडुकेशन सिस्टम में, हमारा एडुकेटेड पर्सन बढ़ता चला गया हमारे देश में। लेकिन हमारा मॉरलिटी का क्या है, हम, हम हमारे देश में अभी क्या देख रहे हैं हम लोग, चारों तरफ क्या देख रहा है, यंग जनरेशन को लेकर सब में क्या है, इतना इंटॉलरेंस है, इतना लोगों के किसी को कोई सहानुभूति नहीं है, तो ये सब क्यों है? अगर शिक्षा है तो ये सब क्यों नहीं? शिक्षा में एडुकेशन तो इनबिल्ड है, उसमें सब क्वालिटी होके आता है, इन सब कुछ सब क्वालिटी होता है एडुकेशन में। अगर एडुकेशन बोलो तो उसके बड़े पैमाने में उसको सोचना चाहिए, उसमें सब कुछ है। फिर भी ये ऐसा हाल क्यों है हमारे देश में? मतलब कहीं ना कहीं पर तो कोई प्रॉब्लम है शिक्षा में। तो उसी प्रॉब्लम को रबीन्द्रनाथ ठाकुर, स्वामी विवेकानंद जो भी है शिक्षाविद आए हमारे देश में विदेश में, सबने बोला था कि शिक्षा देने का पद्धति कैसा होना, इसका प्रोसेस क्या होना चाहिए। आप क्या सिर्फ बच्चों को कुछ किताब दोगे, कुछ किताब दोगे? ये हमारा जो आ, आ, ये था रूसो था, रूसो ने तो हर किताब को नकार दिया था। उन्होंने बोला था बच्चों को किताब देने की ज़रूरत ही नहीं है। सिर्फ एक ही किताब उसने परमिट किया था, वो है रॉबिन्सन क्रूसो शायद। और इसीलिए उसने किया था कि वो रॉबिन्सन क्रूसो जो है वो जंगल में, जंगल के साथ, नेचर के साथ वो है उसका स्टोरी, इसीलिए उसने वो परमिट किया था। तो उसने हर किताब को नकार दिया था। उसने बोला कोई किताब की ज़रूरत ही नहीं है एक बच्चों को शिक्षित करने के लिए। तो ये सारे पद, तो सेंट्रल सिस्टम यही है। सेंट्रल सिस्टम का एजुकेशन का जो सिस्टम है एक सिलेबस को ख़त्म करता है और अपने लिए नौकर बनाता है। एक लेबर की ज़रूरत है वो लेबर के तैयार करता है, लेकिन उसमें जो शिक्षा देने का प्रोसेस, जो शिक्षित बनाने का एक डेवलपमेंट का है, उसके अंदर का जो हुनर है उसको बाहर लाने का जो और सोच है, बाहर लाने का लक्ष्य है, उसको पूरा नहीं किया जाता। ये एक प्रॉब्लम है जो रबीन्द्रनाथ ठाकुर ने बोला था कि कैसे होगा इसका, हम कैसे कर सकते हैं बच्चों को? धीरे धीरे उसको कैसे उस उस मुकाम तक पहुँचा सकते हैं हम बच्चों को कि वो खुद खुद के बल, बलबूते पर वो खड़ा हो, सोचे तो कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंट हो, किसी भी सिचुएशन आए, कोई भी आफत आए उसके ज़िंदगी में तो उसको मुकाबला कैसे करे, उससे आगे कैसे बढ़े, उसकी शिक्षा उसके अंदर कैसे आए, इस, ये ये शिक्षा जो है, ये इसके ऊपर ही थ्योरी दिया है रविन्द्रनाथ ठाकुर ने। और इस, इस यही से इसी को उसने बोला था कि शिक्षा, शिक्षित बोला था इसी को कि वो बच्चा कैसे उभर के आए बाहर, ना कि वो कैसे कितना नंबर पा के पास हुआ है, वो ज़िंदगी में कितना पैसा कमाया है, कितना मतलब कितना पॉपुलर हुआ है, कितना फेमस हुआ है, ये सबसे बड़ा है। वो कितना सहयोग दिया इस देश में, वो कितना सहयोग दिया, कितना वो, वो दूसरे के दूसरे के प्रति प्रति उसका कितना सहानुभूति है। तो ये सब, ये शिक्षा का जो बड़े पैमाने पैमाने में सोच है तो ये सब है। टैगोर जी और विवेकानंद जी को विचार में आप क्या समानता पाते हैं? रेड सिस्टम है। टैगोर और विवेकानंद जो रविन्द्रनाथ ठाकुर है और स्वामी विवेकानंद का शिक्षा है, उस दोनों में मेरे हिसाब से एक सोच सबसे अहम है। दोनों ने अंदर का छुपा हुआ जो शक्ति है उसका पुनर्जागरण करने के लिए, उसका जागरण करने की बात किया है। स्वामी विवेकानंद ने भी किया है और रविन्द्रनाथ ठाकुर ने भी किया है कि हमारे एक बच्चों के अंदर में ही उसका शिक्षा, उसका हर क्षमता उसके अंदर में छुपा होता है, उसको बाहर लाना ही शिक्षा है। ये सिमिलरिटी है दोनों में। और भी बहुत सारे हैं, लेकिन एक ये मेरे हिसाब से ये इम्पोर्टेंट है। ठीक है, आ, आप लोगों को शायद आ, मैं पूरा कर पाया हूँ आप लोगों को जो जो आप लोग बता रहे थे। <clears throat> आ, तो आ, जैसा भी हो, जितने भी हो, हम लोगों ने आज रविंद्रनाथ ठाकुर के बारे में बात किया और इसी ऐसे इसके ज़रिए हम लोग रविंद्रनाथ ठाकुर को हमारा श्रद्धांजलि देते हैं। आज उसके जन्म तिथि पर हम उसको प्रणाम करते हैं। ऐसे शख्स को, ऐसे प्रतिभा को, ऐसे एक व्यक्ति को हम आज प्रणाम करना चाहते हैं। इसके इसी के ज़रिए उसके उसके जो उसका जो सोच था शिक्षा को लेकर, इंसान को लेकर, उसका जो सोच था देश को लेकर, प्रकृति को लेकर। आज हमारे प्रकृति बहुत खतरे में है, तो उस प्रकृति को लेकर हमारा क्या सोच था रविंद्रनाथ ठाकुर का, ये आज हम उनको उसका चर्चा करना आज बहुत ज़रूरी है। तो आज इसी पुण्य तिथि में हम लोग आज उसको उसी उसके बारे में ये सब आलोच आलोचना करके हम उनको ये श्रद्धांजलि देते हैं और नमन करते हैं उनको। और आप सब लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग जुड़े रहे, हमारे बातचीत सुने हैं। तो सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे। इसी बात के साथ हम ख़त्म करते हैं।
रबीन्द्रनाथ ठाकुर नहीं है, आ, लेकिन एक गाना शायद आप लोगों ने सोचा है, मैं सुना है बहुत बड़े बहुत लोगों ने एक हिंदी गाने में इस्तेमाल हुआ था, लेकिन हम वो करेंगे नहीं, अमिताभ जी ने गाया था, तो उसी के साथ हम एक दो लाइन करते करते हैं, उसको साथ ख़त्म करते हैं आज उनको सम्मान करते हुए। तो ये आज बहुत ज़रूरी भी है, कोविड नाइन्टीन के परिस्थिति में ये बहुत ये गाना बहुत सिमी मतलब सिमिलर भी हो गया है। যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে, তবে একলা চলো একলা চলো একলা চলো একলা চলো রে, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে। बहुत बहुत धन्यवाद, सब लोग अच्छे रहे, आप लोगों को भला हो, शुक्रिया।